हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है Tapti Study Classes चैनल पे। पिछले वीडियोस में हमने 11th English पोइट्री के वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आपको टिक करवाए थे, यानी क्वेश्चंस लिखवाए थे, जो यहाँ पर लॉन्ग और शॉर्ट आंसर दोनों थे और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपको पोइट्री की यही क्वेश्चंस एग्जाम में त्रैमासिक परीक्षा में देखने को मिलेंगे। इसलिए हम आज इसके जो है क्वेश्चंस हमने देखे थे, आज हम इसके आंसर देखने वाले हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स की कमेंट थी इसका आप आंसर चाहते थे, तो इसका पार्ट टू आ चुका है। अब आप इसको आंसर को अच्छे से नोट करेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चंस थे, जिन्होंने नोट नहीं करे वो नोट कर लेंगे क्वेश्चंस को भी, ठीक है। इसमें डिटेलिंग क्वेश्चन हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं, तो हम सीधे सीधे आंसर की ओर बढ़ते हैं। चलिए इसके आंसर देखेंगे। तो पोइट्री से हमारा सबसे पहला क्वेश्चन अ फोटोग्राफ से वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत मार्किंग के यहाँ पर मैंने आपको पिछले वीडियोज में बता दी, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो who are the person in the photograph, तो तीन पर्सन है। तीन पर्सन कौन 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 है? सबसे पहले जो कवित्री की माँ है, पोइटिस्ट मदर, कजिन्स, उनकी दो कजिन भी है, डॉली और बेटी, ठीक है। तो ये आपको फोटो में दिखेंगे, ठीक है, यानी जो अ फोटोग्राफ है फोटो में जो दिख रहे थे ना उसकी बात हो रही है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या था, what does the cardboard refers to in the poem, very important, very very important, ठीक है। दो ये क्वेश्चन जो है वेरी इसलिए इंपॉर्टेंट क्योंकि आ चुका है बहुत बार। The word cardboard जो रिफर कर रहा है पोएम में photograph of the poet's mother की, ठीक है, एंजॉइंग अ सी हॉलीडे, जो फोटोग्राफ की ओर है उसकी ओर बता रहे हैं, कार्डबोर्ड रिफर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हु वो has not change over the year, तो द सी, ठीक है। दो यहाँ पर बात हो रही थी सी हॉलीडे की, तो वो अभी भी चेंज नहीं हुआ इतने सालों के बाद भी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, what is the colour of laburnum tree in September, ये येलो है। और इसके बाद में एक और क्वेश्चन जो इससे संबंधित था, मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि क्वेश्चन यदि आपको सेम सेम बनता है तो आपको तो आंसर पता ही होना चाहिए येलो इसका, और येलो है तो किस मंथ में होता है ये भी पूछा जाता है। तो ये देखिए यहाँ पर मंथ क्या पूछा गया है, दोनों क्वेश्चन के मिलते जुलते आंसर आपको मिलेंगे, और ऐसा कलर क्यों होता है ये आपको बताना, ठीक है। वाई कारण है क्योंकि जो due to dying up of leaves it's shining in bright yellow colour due to sunshine. यहाँ पर जो सूर्य पड़ता है उसके कारण थोड़े पत्ते सूख जाते हैं, इसके कारण उनका कलर येलो हो जाता है, जैसे गल जाते हैं पत्ते कई बार, इस कारण। What was compared with goldfinch movement, ठीक है, तो यहाँ पर आपको कंपेयर के बारे में पूछा तो ये आप आंसर लिख देंगे, ठीक है। तो the basis of the comparison is the seek about and alert movements of lizard. उसके बाद हमारा अगला क्या था, क्योंकि दो मार्किंग में सेंट्रल थीम पूछी है तो सिर्फ हम सेंट्रल थीम बताएंगे, उसको डिटेलिंग हम नहीं करेंगे, लेकिन मैंने आपको बताया था ज़्यादा मार्क में आएगा तो हम उसको डिटेलिंग भी करेंगे। What is the central theme of the poem The Laburnum Top? The poem is about the laburnum tree. It shows the symbiotic relationship between two. ठीक है, तो दोनों के बीच में यहाँ पर बता रही है ऐसी मतलब रिलेशनशिप है उसमें, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट्स चैनल पे नए हैं, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें ताकि कक्षा नौवीं से बारहवीं संबंधित सभी प्रकार की वीडियो आपको मिल सके। वीडियो को लाइक नहीं करा हो तो लाइक भी करें, अपने सभी दोस्तों में जल्दी से शेयर भी कर दीजिएगा।
इसकी पीडीएफ की लिंक आपको जल्द ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक्टिवेट हो जाएगी, तो आप उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं या फिर गूगल पर सर्च कर सकते हैं W W dot board Jankari dot com. What will happen if it doesn't rain, ये the voice of the rain से लिया गया है। मैंने आपको उसी दिन सारे लेखकों को भी जो पोइट थे उनके भी नाम बताया, सॉरी पोइट्री है तो पोइट और पोइटिस्ट के नाम भी आपको याद करने कहा था, ठीक है। A situation of no rain is bad situation. In the absence of pain, we will not be able to grow crops and plants that are means of our survival. हम जीवित कैसे रहते हैं? पेड़ों से जो हमें फसलों से हम खाना मिलता है, पेड़ों से भी हमें शुद्ध हवा मिलती है, और यदि यही नहीं मिलेगा तो हम कैसे जीवित रहेंगे? और ये सब कुछ कैसे मुमकिन है? ये सब कुछ पॉसिबिलिटी है जब वर्षा हो, और यदि वर्षा नहीं होगी तो क्या होगा? यही क्वेश्चन है, यदि वर्षा नहीं होगी तो क्या होगा? तो हमें वर्षा होना बहुत जरूरी है, हमारा जो जीने, हम यहाँ पर जीवन निर्वाह नहीं कर सकते, ठीक है, सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा what, how does the shower fall, ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी उसी चैप्टर से the voice of the rain से ही। The rain shower fall slowly gently and calmly. Rain कैसे आ रही? धीरे, जो रेन शावर की बात हो रही है, ठीक है, शावर आप सभी अच्छे से वाकिफ है, और स्लोली जेंटली और क्लामली मतलब शांत और धीमे धीमे, ठीक है, जैसे हवा चलती बिल्कुल वैसे टाइप की। What took the shape of the showers in the sky, मतलब शावर्स, अ, जो स्काई में किस प्रकार का शेप ले रहा है, ठीक है, क्या शेप आ रहा है। तो meteor showers occur when dust और particles from asteroids are comets enter earth atmosphere at very high speed, ठीक है, ये आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट है what happens when the rain falls on the seeds, तो ये भी क्वेश्चन मैंने बताया था, तो यहाँ पर आप इसका भी आंसर लिख देंगे। What does the rain wash, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा what does the rain wash, तो the rain washes off the dry spell, only dry spell याद कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है what makes the earth beautiful, तो the rain only makes the earth beautiful. अब आप ये रेन कैसे धरती को सुंदर बनाती है, पृथ्वी को? जब वर्षा होती है तो हरी भरी आसपास घास उगती है, पेड़ पौधे और बसंत जैसा मौसम आता है तो कितनी सुंदर हो जाती है हमारी धरती। इसी कारण वर्षा इसमें यहाँ पर अर्थ को ब्यूटीफुल दिखाने में महत्वपूर्ण रखती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं अब लॉन्ग आंसर्स क्वेश्चंस जो कि पोइट्री से मैंने आपको टिक करवाए थे यानी बताए थे। तो पहला क्वेश्चन है what are the three faces. देखिए तीन फेसेस के बारे में डिस्क्राइब किया गया है, जो पोयम है अ फोटोग्राफ, उसमें पोइटिस्ट की मदर, और तो उन्होंने अच्छे से डिस्क्राइब किया है। तो यहाँ पर कौन कौन से है वो तीन फेसेस हमें बताना है, ठीक है। चलिए लॉन्ग में है और बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और वेरी मार्किंग का भी है, तो कंफ्यूज ना होकर इसको अच्छे से करना है, ठीक है। The three stanzas depict three different phases of the life of the poet's mother, the first being her girlhood.
ठीक है, जो बचपना होता है ना एक लड़की का, उसमें उन्होंने बताया है कैसा उनका बचपना था, आ, जो लाइफ थी उनकी, तीन लाइनों में उन्होंने डिस्क्राइब किया, ठीक है। When she went for the sea holiday, जब वो सी हॉलीडे पर गई थी तब समुद्र के आसपास, मतलब वहाँ पर हॉलीडे मनाने गई थी। At this time the poet was not born, ठीक है, उस समय जो पोइट है उनका जन्म नहीं हुआ, ठीक है। Poet's mother, the second being her middle years, ठीक है, ये मध्यम उम्र होती है वो। और when she joyfully recalled the holiday and the preparation made for it, the third when her mother is no more, ठीक है, तीसरा था जब उनकी माँ नहीं रही, ठीक है। The poet finds no words to express her sorrow, ठीक है, तो थोड़ी मतलब इमोशनली भी टच करती है पोयम। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्या था, describe the central idea of a photograph. तो ये बहुत शॉर्ट हो चुका है, ये दो मार्किंग के लिए काफ़ी नहीं है, इसमें आपको और दो से तीन लाइन ऐड करना पड़ेगा। मैं आपको बता दूंगी कैसे आपको इसको ऐड करना है, ठीक है। पहले हम इतना देख लेते हैं। The central idea of the poem is change और mutability of photograph records the past and future. वैसे कम मार्किंग में आए तो ये भी लिख सकते हो, ठीक है। सेंट्रल आइडिया कम से कम चार लाइनों का मैक्सिमम होना चाहिए, चार से पांच लाइन का। What is the central theme of the poem the laburnum top, तो uh, ये हम देख चुके हैं, ठीक है। शॉर्ट में इसको आपको थोड़ा सा लॉन्ग बनाना पड़ेगा। What do you notice about the beginning and end of the poem the laburnum top, ठीक है, स्टार्टिंग में और एंड में यहाँ पर जो किस प्रकार से आपने नोटिस करा है, क्या नोटिस करा वो आपको बताना है। तो mark the calmness and silence, मतलब बहुत शांत और धीरज जैसा बहुत अच्छा लगता है, वो आपने इसमें एब्जॉर्ब किया। इसके बाद है why is the image of engine evoked by the poet, इसका आंसर आपको बताना है। तो आंसर होगा the bird chirps makes sudden quivering sounds, vibrations etc. It appears that an engine is throbbing in the branches of the tree. मतलब उन्होंने तुलना की है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपको आ सकता है। नेक्स्ट है what happen in the beginning and, ये हम देख चुके हैं, ठीक है। तो इसमें भी थोड़ा सा चेंज आ चुका है, तो यहाँ पर ये क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट है। हमने पहले देखा कि हम बिगिनिंग में और एंड में क्या नोटिस करा है, अब यहाँ पर है क्या होता है, ठीक है, क्या होता है बिगनिंग और एंड में लेब्रम टॉम ट्री में। तो डिस्क्राइब the quite still जो उन्होंने डिस्क्राइब किया है and empty laburnum tree, and में क्या होता है वो बताया गया, बिगनिंग में क्या होता है वो बताया गया, ठीक है। और दोनों में क्या नोटिस करा वो अलग चीज़ है, दोनों अलग अलग क्वेश्चन, इसलिए कंफ्यूज भी नहीं होना, ठीक है। आ, तो यहाँ पर what will happen if there is no rain या what will happen if it doesn't rain, दोनों सेम क्वेश्चन है, इसलिए आपको इसमें घबराना नहीं है, सेम क्वेश्चन भी आते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है how does the rain clean the earth, धरती को कैसे शुद्ध कर देती है वर्षा, तो पूरी डस्ट धूल से उड़ जाती है और फ्रेश महसूस होता है, ठीक है, नेचर को देखकर। अब देखिए सेंट्रल आइडिया जो है इतना काफ़ी और बहुत बढ़िया idea, central idea the voice of the rain, आप मैंने आपको पहले बताया the voice of the rain very important है, पोयम बहुत है, एग्जाम के हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका सेंट्रल आइडिया अच्छे से नोट कीजिएगा, ठीक है। जो पोयम है वैसे तो बहुत बढ़िया है, अच्छी, आपको एक बार इसको देखना चाहिए।
इसमें और क्वेश्चन है जैसे poem the voice of the rain से ही, तो आप इसको भी अच्छे से कर सकते हैं। तो ये पूरे आपके पोइट्री के एक भी क्वेश्चन इसमें छोड़ा गया नहीं है। जितने भी क्वेश्चंस आपको बनेंगे इन तीन ही पोएम से बनेंगे और इन तीनों पोएम के मैंने आपको पूरे क्वेश्चन करवा दी। ये आपको वार्षिक तक के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, त्रैमासिक, अर्धवार्षिक हो चाहे वार्षिक पेपर, सभी के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अच्छे से तैयार कीजिए, इन सभी क्वेश्चंस को पढ़ लीजिए। और इसके पहले हम चैप्टर वन के भी देख चुके हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम सारे चैप्टर्स के लगातार पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आंसर भी देखेंगे, ठीक है। तो ऐसा आपका इंग्लिश के पूरे कंप्लीट हो जाएंगे। जल्दी से वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों में शेयर करें, चैनल पे जितने बच्चे ने सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं ऐसे नए वीडियो में। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, चैनल पे न तो सब्सक्राइब करें। कक्षा ग्यारहवीं के मैंने त्रैमासिक परीक्षा के सभी प्रकार के वीडियो अपलोड किए, आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हो, आपको फ्रंट में प्लेलिस्ट मिल जाएगी या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उससे भी जाकर देख सकते हो। मिलते हैं ऐसे नए वीडियो में। Thanks for watching.